Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे class nine subject social science का term -2 का exam, एनुअल exam जो आपका हुआ है, ठीक है, आज और 2021-22 सेशन के लिए। सो, फाइनल exam था ये आपका और काफ़ी इजी exam था। और आपका exam कैसा हुआ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। morning shift का ये exam था, ठीक है, दो घंटे के लिए। और इसी तरह की वीडियोस के लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। और मैक्सिमम मार्क्स इसके थे फोर्टी, ठीक है। तो जो exam था आपका वो इस तरह से खंड क ख ग घ अ पांच खंडों में था। केवल जो है इसमें तेरह प्रश्न थे, सारे प्रश्न इसमें अनिवार्य थे। और स्टार्टिंग में दो अंक वाले प्रश्न थे, फिर तीन अंक वाले और पाँच अंक वाले, ठीक है। उसके बाद स्रोत आधारित प्रश्न जो, जो कि चार अंकों का है। और इस तरह से आपको सारे क्वेश्चंस करने थे। और लास्ट में आपको मैप भी दिया गया है। तो सबसे पहले देखिए आपको दिया गया है, मान लीजिए आप दिल्ली के निवासी हैं, ग्रीष्म ऋतु में मौसम के अनुसार आप किस प्रकार के वस्त्र पहनेंगे और क्यों। तो गर्मी में कैसे वस्त्र पहने जाते हैं? गर्मी में पहने जाते हैं सूती वस्त्र, और सूती वस्त्र क्योंकि वो पसीना सोख लेते हैं। दूसरा है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों की विशेषता बताइए। तो ऐसे वन जो पत्ते गिरा देते हैं उनको हम उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन कहते हैं, जैसे शीशम है, आम है। तो ये जो है कैसे वन होते हैं जो अपने पत्ते एक सीजन में जो है इस तरह से गिरा देते हैं। तो इनकी विशेषताएं आपको बतानी है। यहाँ से आंसर लिख देंगे। ये वन मानसूनी वन होते हैं जो भारत, उत्तरी ऑस्ट्रेलिया, मध्य अमेरिका के बड़े हिस्सों में पाए जाते हैं। इन क्षेत्रों में मौसमी परिवर्तन होते हैं तथा जल संरक्षित रखने के लिए शुष्क मौसम में यहाँ के वृक्ष जो है पत्तियां झाड़ देते हैं। इन वनों में पाए जाने वाले दृढ़ काष्ठ वृक्षों में साल, सांगवान, नीम और शीशम है। तो ये जो है आंसर आप लिख सकते हो। प्रश्न तीन है, राज्यसभा का महत्व बताइए, ठीक है। तो राज्यसभा का क्या महत्व है ये आपको बताना है। सो यहाँ से आप आंसर लिख सकते हैं। राज्यसभा के सदस्य लोकसभा के सदस्यों के साथ मिलकर उपराष्ट्रपति का चुनाव करते हैं। राज्यसभा लोकसभा के साथ मिलकर राष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश और कुछ पदाधिकारियों पर महाभियोग लगा सकती है। महाभियोग का प्रस्ताव तभी पारित समझा जाता है जब दोनों सदन इस प्रकार के प्रस्ताव को स्वीकार कर लेता है। तो यहाँ से आप अपना आंसर मैच कर सकते हो। नेक्स्ट देखिए प्रश्न चार दिया गया है आपको, पारिस्थितिक तंत्र में असंतुलन के प्रमुख कारण, ठीक है, रीजन देने हैं। इकोलॉजिकल इम्बैलेंस के क्या-क्या रीजन हो सकते हैं। काफ़ी इजी क्वेश्चन है ये। पारिस्थितिक असंतुलन का मुख्य कारण मानवीय क्रियाकलाप है, जिसके कारण विभिन्न प्रकार के जीव जंतु पौधे विलुप्त हो रहे हैं। मनुष्य द्वारा अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, ठीक है, आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए प्राकृतिक संशोधन का अतिशय दोहन किया जा रहा है, जिसमें जीव जंतुओं और पौधों के आवासों का ह्रास और विखंडन हो रहा है। तो ये आपका आंसर फोर हो जाएगा।
नाउ क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत की जलवायु अवस्थाओं की क्षेत्रीय विभिन्नताओं का उदाहरण सहित वर्णन कीजिए। तो जलवायु अवस्थाओं का क्षेत्रीय विभिन्नताओं का आपको जो है उदाहरण सहित वर्णन करना है, ठीक है। यानी regional variation in the climatic condition of India with suitable example, कि इंडिया में अलग अलग जगह पे कैसे क्लाइमेट जो है वो चेंज होती रहती है, अलग अलग जगह कहीं बर्फ़ गिर रही है, कहीं बहुत ज़्यादा गर्मी है, तो वो एक्सप्लेन आपको यहाँ पर करना है। तो यहाँ से कुछ पॉइंट्स आप लिख सकते हो। गर्मियों के समय राजस्थान के मरुस्थल में कुछ स्थानों का तापमान लगभग 50 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है, जबकि जम्मू कश्मीर में पहलगाम में तापमान लगभग 20 डिग्री सेल्सियस तक रहता है। सर्दी में रात के समय जम्मू कश्मीर में का तापमान 45 डिग्री हो जाता है, जबकि तिरुवनंतपुरम में यह 20 डिग्री हो जाता है। देश के अधिकतर भागों में जून से सितंबर तक वर्षा होती है, परंतु कुछ क्षेत्रों में जैसे तमिलनाडु तट पर वर्षा अधिकतर अक्टूबर और नवंबर में होती है। हिमालय के ऊपरी भाग में वर्षण अधिकतर हिम के रूप में होता है तथा देश के अन्य भागों में यह वर्षा के रूप में प्राप्त होता है। तो ये जो है इसमें से आप कुछ पॉइंट्स लिख सकते हो। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हमें चुनावों की आवश्यकता क्यों होती है, वाई वी नीड इलेक्शन। तो हमें जो है एक एक जो देश है उसको अच्छे से चलाने के लिए एक ऐसी सरकार चाहिए जो न्यायप्रिय हो, दूसरा जो इस तरह करप्शन ना करे और अच्छे व्यक्ति होने चाहिए, और उन व्यक्तियों को चुनने के लिए हमें चुनाव की आवश्यकता होती है। और दूसरा है चुनाव को लोकतांत्रिक मानने का आधार क्या है। सो यहाँ से लिखेंगे हम आंसर सिक्स का ए है, लोकतंत्र के लिए चुनाव आवश्यक है क्योंकि वे लोगों को स्वतंत्र महसूस करने और अपनी सरकार चुनने की अनुमति देते हैं। स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव महत्वपूर्ण है क्योंकि वे लोगों की वोट देने की इच्छा से सीधे जुड़े हुए हैं और वे प्रतिनिधि को चुनते हैं जो भी उनको जो है उचित लगता है। तो ये आंसर आपका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सेकेंड है, चुनाव लोकतंत्र का आधार है। चुनाव के बिना लोकतंत्र की परिकल्पना नहीं की जा सकती। एक तरह से लोकतंत्र और चुनाव को एक दूसरे के पूरक माना जा सकता है। चुनाव में अपने मतदान की शक्ति का प्रयोग करके एक नागरिक कई बड़े परिवर्तन ला सकता है और इसी के कारण लोकतंत्र में प्रत्येक व्यक्ति को जो है समान अवसर प्राप्त होती हैं। ठीक है, लोकतंत्र में चुनाव का बहुत ज़्यादा महत्व है। लोग सोचते हैं कि क्यों वोट करें, पर हम वोट देकर अपने देश या समाज के लिए एक सही नेता का चुनाव में मदद कर सकते हैं। ठीक है, मदद कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ तक आप इसको लिख दीजिए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट दिया गया है नंबर सात, एक उदाहरण के माध्यम से ग्रामीण निर्धनता की व्याख्या कीजिए। जनसंख्या वृद्धि के परिणाम स्वरूप खाद्यान्न, वस्त्र, आवास, शिक्षा, चिकित्सा आदि की मांग के अनुसार पूर्ति न होने के पा, पाने के कारण ग्रामीण निर्धनता में वृद्धि हुई है। यानी जो अपनी जो बेसिक नीड्स हैं, आधारभूत जो ज़रूरतें हैं उनको भी पूरी नहीं कर पाते, तो वो जो है क्या होती है, वो निर्धनता होती है। और ग्रामीण क्षेत्रों में प्रच्छन्न और मौसमी बेरोजगारी का बढ़ता आकार भी ग्रामीण निर्धनता का मुख्य कारण है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट है, सामाजिक निर्धनता, सामाजिक वैज्ञानिक निर्धनता को किस प्रकार जो है देखते हैं? तो इसमें आपको बताना है how does social scientist see the poverty. Social scientist जो है पॉवर्टी को कैसे देखते हैं? इसका अर्थ है कि व्यक्ति को राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक अवसरों का उचित स्तर न मिलना, ठीक है, अशिक्षा, रोजगार के अवसरों की कमी, स्वास्थ्य सेवाओं की सुविधाओं और सफाई व्यवस्था की कमी, जाति, लिंग भेद आदि मानव निर्धनता के कारक हैं। तो इस तरह से जो सामाजिक निर्धनता है वो देखी जाती है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत का राष्ट्रपति ब्रिटेन की महारानी की तरह होता है जिसका काम अलंकारिक अधिक होता है, कथन की समीक्षा कीजिए। तो भारत का राष्ट्रपति जो है उसके पास पाव, उसके पास शक्तियां नहीं होती हैं, सारी शक्तियां लगभग प्रधानमंत्री के पास होती हैं। तो जिस तरह ब्रिटेन की महारानी जो है अलंकारिक यानी एक सुसज्जित तरीके से होते हैं, केवल नाम के होते हैं, उस पावर उनके पास नहीं होती हैं, ठीक है। तो ब्रिटेन में भी क्या है, ब्रिटेन में भी केवल नाम की महारानी है, वहाँ पर संसद का जो है वो ज़्यादा प्रभाव है, ठीक है। तो उनके पास शक्तियाँ जो है वो कम हैं, इसीलिए उसको कहा गया है कि वे केवल अलंकारिक अधिक होती हैं। और इसी तरह भारत का राष्ट्रपति भी है। तो इस तरह से आप इसका आंसर लिख सकते हो। नेक्स्ट देखिए, राजनीतिक कार्यपालिका के कार्यों के वर्णन कीजिए। तो आपको पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव के कार्य जो है वो लिखने हैं इस क्वेश्चन में। सो इसमें आंसर लिख देंगे, मुख्य कार्यपालिका प्रशासकीय अधिकारियों के कार्यों का निरीक्षण करने का कार्य भी करती है ताकि वे अपनी शक्तियों का दुरुपयोग न करें। मुख्य कार्यपालिका उनके कार्यों की जांच करती है और इस प्रकार प्रशासन पर नियंत्रण रखती है। प्रशासकीय अधिकारियों को प्रोत्साहन देने का भी मुख्य जो मुख्य कार्य है वो कार्यपालिका का ही होता है। तो इस तरह से आप इसका आंसर लिख सकते हो। अगला क्वेश्चन है, वर्साय की संधि के प्रमुख प्रावधानों का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो वर्साय की संधि के प्रमुख प्रावधान जो है वो बताने हैं। वर्साय की संधि के कारण जो आप कह सकते हो कि भारी तबाही हुई थी जर्मनी में, ठीक है, और युद्ध के कारण जो जिम्मेदार जर्मनी को ठहराया गया था, तो इस संधि की वजह से जो उपनिवेश थे लगभग दस प्रतिशत आबादी, तेरह प्रतिशत भूभाग, पचहत्तर प्रतिशत लोह भंडार थे, ठीक है, कोयला भंडार थे, वो सभी देने पड़े। जर्मनी की सेना को भंग कर दिया गया। खनिज संसाधन जो राइनलैंड था उस पर भी मित्र राष्ट्र जो थे उनका कब्जा हो गया था। तो ये जो है आंसर इसमें आप लिख देंगे। उसके बाद है 1933 में हिटलर द्वारा पारित विशेषाधिकार अधिनियम इनबेलिंग एक्ट के प्रमुख प्रावधानों का वर्णन कीजिए। तो इनबेलिंग एक्ट जो है उसके बारे में आपको इसमें बताना है। तो यहाँ से आप इसका आंसर लिख सकते हो कि किस तरह से वर्साय की संधि जो है वो हुई थी, ठीक है, ये आंसर आप मैच कर सकते हो। और इनबेलिंग एक्ट जो है वो 24 मार्च को पास हुआ और हिटलर को भी जो है काफ़ी कुछ करने की छूट मिली। उसने सरकार से, उसकी सरकार ने यहूदियों को समाज से अलग करना शुरू कर दिया। 1938 की शुरुआत में जो है ऑस्ट्रिया पर कब्जा किया और इसके आठ महीने बाद मंदी कारोबारियों को परेशान किया जाने लगा, ठीक है। तो इस तरह से जो इनबेलिंग एक्ट था उसके ये क्या थे, प्रभाव थे।
उसके बाद आपको यहाँ पे खंड घ दिया गया है, इसमें आपको अनुच्छेद दिया गया है, ठीक है, आप इसको अच्छे से पढ़ लेंगे। और इसमें आपको तीन क्वेश्चन दिए गए हैं। मार्फा ने काम पर लौटने से इनकार क्यों कर दिया? क्योंकि जो इक्वलिटी की भावना थी उसके चलते जो है उसने काम पर लौटने से इनकार कर दिया। पुरुष सहकर्मियों का साथ देने के जो है प्रेरित करने में, उनका साथ देने में उन्होंने भी जो है क्या किया, काम पर आने से जो है मना कर दिया था। लाल पट्टी किसका संकेत था? लाल पट्टी जो है एक तरह से आप कह सकते हो कि विद्रोह का, इक्वलिटी का, जस्टिस का, न्याय का संकेत था। फरवरी क्रांति में महिलाओं की भूमिका बताइए। तो फरवरी क्रांति जो है उसके, उसमें क्या हुआ था? फरवरी क्रांति में सभी औरतों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था और काम पर जाने से रोक दिया था और उसके बाद ही जो पुरुष थे उन्होंने भी औजार जो है वो ज़मीन पर डाल दिए थे। ठीक है, तो इस तरह से उनके समर्थन में फिर जो है बहुत सारे लोग जो है वो आ गए थे। नेक्स्ट देखिए, अगला जो आपको दिया गया है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में भी आपको अनुच्छेद दिया गया है जो आपको अच्छे से रीड करना था। और फिर इसमें क्वेश्चन दिए गए हैं, भारत में निर्धनता रेखा तय करते समय किन किन आवश्यकताओं को ध्यान में रखा जाता है? तो जो आवश्यकताएँ हैं तो भारत में निर्धनता रेखा का निर्धारण करते समय देखिए यहाँ से दिया गया है, कपड़े, जूते, ईंधन, प्रकाश, शैक्षिक, चिकित्सा संबंधी आवश्यकताओं पर विचार किया जाता है। तो यही आपका क्वेश्चन नंबर एक का आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन आपको दिया गया है, भारत में निर्धनता रेखा का आकलन किस पर आधारित है? तो जो निर्धनता रेखा का आकलन करते समय जो है किस पर आधारित है? वांछित कैलोरी आवश्यकताओं पर आधारित है। तो ये जो है आपका सेकंड क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक। और तीसरे क्वेश्चन का आंसर रहेगा, भारत में शहरों और गाँव में कैलोरी आवश्यकताएँ अलग अलग क्यों हैं? तो ग्रामीण क्षेत्रों में जो आवश्यकताएँ हैं वो अलग हैं, क्योंकि वहाँ पर जो काम है वो जो है एक तरह से फिजिकल वर्क ज़्यादा है, शारीरिक कार्य जो है वो ज़्यादा है, खेत में काम करते हैं, तो इसीलिए वहाँ पर जो कैलोरीज हैं वो ज़्यादा चाहिए, ठीक है। तो ये इस तरह से आप इसमें आंसर लिख देंगे। नेक्स्ट देखिए, आपको मानचित्र दिया गया है और इसमें एक मित्र राष्ट्र जो है वन एलाइड पावर के बारे में आपको लिखना है। तो जो है यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन एलाइड पावर जो है वो हो जाएगा आपका फ्रांस हो जाएगा, ठीक है। तो आप मैप जो आपको दिया गया है उसमें आप क्या लिख देंगे, उसमें आप जो है फ्रांस जो दिया गया है ना उसी में फ्रांस लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पे जो है मैप नहीं है तो फ्रांस जो है आप इसमें लिख देंगे। जो आपको एक पॉइंट दिया गया है ना मैप में, उसी में वो फ्रांस ही दिया गया है, क्लियर। तो फ्रांस लिख देंगे। उसके बाद देखिए, भारत की राजनीतिक रेखा मानचित्र पर निम्नलिखित को उपयुक्त चिन्हों से दर्शाइए। तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो कहाँ पर है, वो आसाम में है। तो आप जो है असम में लगा देंगे काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। उसके बाद देखिए मुडुमलाई दिया गया है वन्यजीव अभ्यारण्य और रंगाडितु पक्षी अभ्यारण्य अभ्यारण्य जो है वो दिया गया है। सो देखिए फर्स्ट में जो है फ्रांस, आप ये आपको मैप दिया गया है, ये ये यहाँ पे आप बस केवल मैप में आपको फ्रांस लिखना था, ठीक है।
सेकंड जो आपको मैप दिया गया है, ठीक है, इसमें यहाँ पे आपको असम लिख देना है, ठीक है, ये आपका ए हो जाएगा और ये आपका ए का सेकंड हो जाएगा तमिलनाडु, और ये जो है आपका हो जाएगा, ठीक है, और कर्नाटका, ठीक है, यहाँ पे बी पार्ट में आपका जो है कर्नाटका हो जाएगा, यहाँ पे ये तमिलनाडु हो जाएगा और ये असम हो जाएगा। तो ये थी आपका आज का जो exam था बच्चों social science का, वो हमने डिस्कस किया। I hope आपके सारे क्वेश्चंस जो है यहाँ से आपको क्लियर हो गई हैं कि कौन सा क्वेश्चन आपका ठीक है, कौन सा गलत है। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। So thanks for watching, have a nice day.